जारखन लोकेशन का टोटल हमने दो वीडियो पबली किया है और जारखन में लोग काम करने के लिए बहुत जादा इंटरस्टेड है दरअसल हम लोगों के पास में अप्रूबल भी आ चुका है और ये प्रोजेक्ट हम नहीं बलकि डॉली मेडम हैंडल करेंगी और डॉली मे साथ कर देते हैं बात कितने से होगी एक से होगी और बाकी 999 लोग होंगे एक एक्जांपल शेयर कर नहीं करते हैं फिर भी साथ में 10 लोग जारूर करते हैं कि हा वीडियो आउट हुगा और 10 लोग लगतार कॉल करने लगे और पास समझ येHow दे इनन्फर्मेशन से आप विलोंग करते इस वीडियो को लाइक करके जरूर बताए कि जार्खन से कितने लोग हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं या फिर जार्खन से कितने लोग प्यार करते सब लोग लाइक जरूर करें दबा के लाइक करें एक बात मैं बताता हूं देखिए वार्टसप ग करेंगे कि मेरा कॉल लगता थैंव थो onze लेकिन WhatsApp group में ऐसा रहेगा कि अगर राची location में requirement आया और आप लोग राची से है तो राची का address दे दिया जाएगा और कहा जाएगा कि आप लोग पहुंच के location पे call करो तो ये बेहतर होगा location पे direct लोग पहुंचेंगे और बात करेंगे और direct उनका joining वगेरा हो जाएगा और उनका CV सम्मीट होगा उसके बाद में आगे की परकिरिया चालू हो दी तो ये कहीं ने कहीं positive है आप लोग सोचते हैं कि हम call करेंगे हम बात करेंगे हाँ खीजियेगा बात लेकिन समय से जब आपका joining time होगा तब अब बहुत सारे लोग ये commitment करते हैं कि ये job fake है ये job is scams है आपको पैसा तो कोई नहीं ले रहा है ना अब देखो एक बात में बताता हूँ जो HR को गाली गलोस करते है ना उनका नाम black list में रख दिया जाता है फिर कभी job नहीं मिलता उनको चाहे उदे को माल ये dolly madam है dolly madam क् find jobs vacancy YouTube channel पे अपना advertisement share करवा थी हम उनसे पैसा नहीं लेते हैं हम किसी से भी पैसा नहीं लेते अगर माल यह चैनल को छोड़के वह किसी दूसरे चैनल पे भी आपका advertisement को share करवाएंगी तो क्या आपको नौकडी मिल जाएगा जब उनका black list में आप रहोगे तो नहीं इसलिए respect बहुत जादा important है किसी भी HR recruiter को response दीजिए respect दीजिए तो यहां पे आपको नौकडी लगने का chances 110% रहेगा लेकिन respect बहुत ही जादा important होता है right now यह free job है और इसमें किसी भी परचकार का charge या फिर fees नहीं है तो यहां पे free job होने वाला कोई भी charge या फिर fees job का नहीं रहेगा company का name है flip card large hiring and grocery department तो यहां पे जो है flip card company के तरफ से open positions पे requirement रहेगा तो यहां पे देखी फिलिप card का यह warehouse नहीं है फिलिप card का यह warehouse नहीं है फिलिप card का hub है hub मतलब क्या होता है warehouse और hub में बहुत ज़्यादा differentiation होता है वेर हाँस मतलब बहुत बड़ा warehouse होता है वेर हाउस तकरीबन बताओ तो एक एक बिगा दो दो बिगा जमीन में फैले हुए होते है वेर हाउस लेकिन हब जो होता है दो कठा तीन कठा चार कठा में भी बनाए जाते हैं छोटे छोटे प्लॉट रहते हैं उसमें क्या है कि हब बनाए जाता है हब में क्या होता है सामान आते हैं और वह लोडिंग हो करके फिर जाते उसमें पैकिन swap दोनों में काम है फिलिपकार्ट के अलग-अलग सेक्टर हाँ ग्राश्टी डिपार्टमेंट में सिर्फ आपका पीकर का प्रोफाइल मिल सकता है इसमें सेल्डी का स्ट्रक्चर भी आपका सीमिलर्ली थोड़ा सा सेल्डी रहेगा जैसे आपका सेल्डी का स्ट्रक्चर बिल्कुल अलग हो जाएगा तो यहां पर हम बात करूं तो नौ घंटे का रोटिस्टिंग रहेगा जिसमें डे नाइट इविनिंग करना होगा एमेज के लिए यानि की मैटेरियल हैंडलर के लिए जो पैकिंग करेगा पीकिंग करेगा और लोडिंग अलोडिंग करेगा यह मत सोचना कि मुझे लोडिंग अलोडिंग का काम नहीं मिलेगा लोडिंग अलोडिंग का भी आपको काम करना होगा इसमें 100% करना होगा बाइ माराइश से उन्चालीं साल ś 80 अगरं एक महीने भी ऊपर है तो नहीं चलेगानि Gomez Meksawn थे संदी Bombay ऴूर्ट 되면 चालू होगा फ़ले उंगरंने मोगाजारीं होगा a देफिनेटली से यहाँ पे भी open position से vacancy आएंगे आरकोस company के तरफ से लेकिन जम सैथ पूर राची धनबाद ये तीन location में डेफिनेटली से आने वाला है अभी फिलहाल जो आपका salary रहेगा वो fixed salary रहेगा एक महीने तक उसके बाद when delivery executive का पर पारसल के हिसाफ से हो जाएगा देखिए इसमें जो है image का salary थोड़ा सा कम है 9500 रुपे in hand रहेगा अब image का salary इसलिए कम है कि warehouse में ज़्यादा salary नहीं मिलता तो image का salary कम है इसमें रहना खाना भी नहीं है जारखन में कोई भी vacancy आएगा उसमें रहना खाना नहीं है एक time का भी खाना company नहीं देती है बाकी आपको management करना in fact यहाँ पर जो कमाई है image का कमाई इसमें नहीं है मैं साब साब बोलता हूँ जो material handler होते वेर हाउस के अंदर में रहते हैं पर मंथ का चौरानमें सो 57 रूपे उनका पर मंथ का salary आता है जो picking करते हैं loading unloading करते 9 घंटे continue उनका तो 95-100 के approximately मान सकते हैं कि उनका salary आता है लेकिन उसमें बचेगा कितना भाई traveling जाएगा room rent जाएगा खाना जाएगा तो उनका पैसा नहीं बचेगा लेकिन वही when delivery executive अच्छा खासा पैसा कमाता है वो कैसे क्योंकि when delivery executive का पहले महीने as a fix salary रहेगा first month fix fix salary रहेगा 12,940 CTC रहेगा in hand 10,000 तक आएंगे तो ये 10,000 रूपे तक पहले महीने का salary या पहले महीने का salary रहेगी when delivery executive का दूसरे महीने से वहा लोग 18,000 से 20,000 के बीच में कमाएंगे वो कैसे इसके बारे में भी थोरा से expressions जरूरी होता है तो यहाँ पे दूसरे महीने से उनको कमाई का potential कैसे होता है देखिए एक when है when है उसमें कितना parcel अटेगा 25 से 30 parcel तो अटेंगे ही अटेंगे अगर कोई राची से है तो राची में ही उनको काम मिलेगा जो है धनबाद से है उनको धनबाद में ही काम मिलेगा मतलब हब location से उनको जो घर की दूरी है 20 km के around 2 में होना चाहिए अगर 20 km से ज़दा है उनको रूट का पता है तो उनके लिए बहतर होगा तो यहाँ पे देखिए आप लोग यहाँ पे 25 से 30 पारसल रोज मिलेंगे और यहाँ पे पारसल एक पारसल का रेट 33 रूपे है मैं calculator उठाता हूँ और calculator उठाने के बाद मैं आपको calculate करके screen पे screenshot लगा देता हूँ यहाँ पे screenshot लगा दूँगा 25 गूने 33 825 रूपे रोज का बनेगा अगर 25 पारसल डिलेवरी करोगे तो यहाँ पे आपका 825 रूपे रोज का बनेगा और अगर माल यहाँ पे अगर 30 पारसल आप कर देते हो बीबीडी चालू होने वाला है तो 30 पारसल करते हो और इसको हम 33 से calculate करते है तो 990 रूपे रोज का बनेगा लेकिन यह जितना सुनने में आसाल लगता है उतना कही न कही difficult भी है और difficult इस वज़ा से है क्यूंकि आप ज उतना भी tough नहीं है जितना आप लोग सोचते हो लेकिन यहाँ पर काम इतना भी easy नहीं है कि आख बंद करके कोई भी कर लेगा right now जो भी information आता है जो भी काम का वेकेंसी आता है वो हम आपके साथ में importantly share करते हैं देखिए आप लोग WhatsApp ग्रूप में activate हो जाईए बहुत सारे ल location करके update किया जाएगा तो एक एक location का particularly vacancy रहेगा और एक location का आपको साथ में share किया जाएगा विल पहले महीने आप fix telly पे रहेंगे क्योंकि आपको काम भी तो सीखना जरूरी है किस परकार से parcel delivery होता है आपका speed बढ़ेगा मतलम हाथ का speed बढ़ेगा और जैसे speed बढ़ेगा उसके बाद आपको पर पारसल कर दिया जाएगा और बिग बिलियन डे अगोस्ट में चालू होने वाला है और 10 अगस्ते पहले भी हो सकता है कि वेकेंसी अपडेट हो जाएगा तो यह आपके लिए बेहतिरीन opportunities रहेगा याद रखे कि यह परजेक्ट जो है डॉली मेडम है करती है और डॉली मेडम का लास्ट में 10 नंबर है उसी को वाट्सप किजिए उसी को कॉल किजिए यहां पर अमन सर को या फिर कोई भी दूसरे रिक्रूटर को या फिर दूसरे एडमीन को कॉल ना किजिए जिनका लास्ट में 10 नंबर होगा फीमेल है डॉली मेडम तो आप उनको commitment कर सकते हैं call कर सकते हैं और WhatsApp कर सकते हैं लेकिन अभी मत किजिए 10 अगस से चालू होने वाला है गुरूप में अपडेट आएगा आप लोग messages वगरा कर सकते हैं जो आपको post डालेंगे मिलते हैं कोई नीडी recruitment के हिसाब से साथ में तब तक के लिए जै हिन जै भारत